श्वागत है मैं सुरील पांडे All College Information चैनल में आप शबी कर श्वागत है जैसे कि सभी छात्र परिच्छा को लेकर बहुत चिंतित थे जो कि सत्र बीश से तेश के छात्र छात्राओं जिनका नमानकन के बाद बे सभीरी से परिच्छा का इंतिजार था जो कि अब खतम हो गया जो कि परिच्छा की तिथी निर्धारित कर दी गई है और कब से Admit का इसका जारी होगा और ये एक्जाम किस पैटर्न पे होगा ये अबजेक्टिव होगा या सबजेक्टिव या एसाइमेंट के द्वारा होगा और इसका Home Center पड़ेगा या कहीं Center डालेगा ये सभी चानकारी आपको इस वीडियो मिलेगी और वीडियो को आँगे बढ़ाने से पहले बता दे कि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे आज हम बहुत जादा excitement है क्योंकि एक्जाम को लेकर बहुत सारे कमेंट आ रहा था कि हम लोग का एक्जाम कब से होगा और इसके Admit Card कब से जारी किया जाएगा और Admit Card जो डाउनलोड की होगा उस पर कैसे क्या process है अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और ज्यादा से ज्यादा इस चैनल को share कीजिए तो आईए आपको हम बताते हैं कि इसकी क्या पूरी process है आप जैसे कि आप देख सकते है वीरकॉर्स इंविशिटी से कुछ पेपर आउट होता है जो की उसके अनुसार हमा अप लोग को notification देते हैं जैसे कि आप इहाँ पे देख सकते हैं पार्ट वन की परिचा जो की 28 से यानि कि आप लोग को फूना बता दे पार्ट वन का जो की 27-23 के पार्ट वन का जो एकजाम होगा वो 28 से एकजाम स्टार्ट हो जाएगा बीरकोर से भी सुभिध्या लेके वीवी के परिच्छा विभाग ने 20 से समेश्टर 27-23 की परिच्छा 28 फरवरी से सुरू होगी परिच्छा को लेके वीवी परिच्छा विभाग ने प्रोग्राम भी घोसिद कर दिया है यानि कि आप लोग का टाइम टेवल भी जारी कर दियागा है यह आपको टाइम टेवल आप लोग को इस वीडियो में से बाद जैसे ही आपका टाइम टेवल उनिवर्शिटी के वेव साइट पर अपलोड किये जाएगी वैसे ही आपको इस चैनल के मादेम से आप लोग को हम प्रदान कर देंगे जिससे आप लोग को एक्जाम हॉल में एक्जाम देने में असानी हो और परिच्छा को लोग कर वीवी परिच्छा विभागने 28 फरवरी से 5 मार्स तक की चलेगी यह एक्जाम यानि कि इस का जो एक्जाम होगा वो 28 से लेके 5 के चलेगा जो की परिच्छा के लिए केंदर भी निर्दारित कर दिया गया गया है यानि कि आप लोग का एक्जाम सेंटर भी निर्दारित कर दिया गया है लगबग में चारो जिलों में एक कॉलेज को केंद्र बनाया गया है यानि कि लगबग में आप लोग का जो भी एक्जाम होगा वो उमीद है कि आप लोग का होम सेंटर ही दिया जाएगा और ये Admit Card आप लोगों को 25 तारीक को लगबग में जारी कर दिया जाएगा यानि कि आप लोगों को बता दें पुना लगबग में आप लोगों का Admit Card 25 तारीक को जारी कर दिया जाएगा चोकि परिश्या नियंतरक द्वारा ये सब notification आया जैसे ही Admit Card का लिंक ओपेन होगा वैसे ही आपको हम ये प्रोवाइड कर देंगे इस चैनल के मादम से कि आप अपने घर से आप अपने फोन से कैसे Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं ये सभी चानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी और ज्यादा से ज्यादा इस सब वीडियो से इस चैनल को सेर किजिए ताकि सभी स्टूडेंट जो की Part 1 से जुड़े हो या Part 2 या Part 3 से जुड़े हो उन सभी स्टूडेंट को notification सबसे पहले मिलते रहें धन्यवाद